Welcome to current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम g20 से रिलेटेड महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखने वाले हैं और समझेंगे कि g20 2023 में क्या-क्या हुआ, यहाँ पर कौन-कौन से डिक्लेरेशन को पास किया गया है और किसको नया सदस्य बनाया गया है। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मिलती रहेंगी। अगर आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखते हैं g20 की स्थापना 1999 में की गई थी। g20 में 19 देश और एक यूरोपियन यूनियन शामिल था और ये ग्रुप है। यूरोपियन यूनियन की हेड उर्सुला वॉन है। यूरोपियन यूनियन का मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में स्थित है और यहाँ की करेंसी यूरो है और इसमें 27 देश शामिल हैं। g20 की पहली बैठक 2008 में वाशिंगटन डीसी यूएसए में आयोजित की गई थी। g20 में शामिल देशों की बात करें तो यहाँ पर एक ट्रिक दी हुई है। गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में काम करती है। यहाँ पर g20 में शामिल देशों की नाम दिए गए हैं। पहला है जर्मनी, गुरु मतलब जर्मनी, यूके, रशिया और यूएसए। जी में जापान और इंडिया। सीता में साउथ कोरिया, इंडोनेशिया, तुर्की और अर्जेंटीना। अब Australia, Brazil. SSC South Africa, Saudi Arab, Canada. FCI France, China, Italy में मैक्सिको और यूरोपियन यूनियन, ये इसकी ट्रिक है। नेक्स्ट देखते हैं g20 2022 का आयोजन इंडोनेशिया में किया गया था और इस, यह इसकी 17वीं बैठक थी जिसका आयोजन बाली में किया गया था। 2023 में g20 सम्मेलन का आयोजन भारत में किया गया है, दिल्ली में 9 से 10 सितंबर के बीच में। 2024 में g20 सम्मेलन का आयोजन रियो ब्राज़ील में किया जाएगा और इसी को ट्राइयोका कहा जाता है, ट्राइका इसको कहा जाता है। नेक्स्ट है g20 सम्मेलन 2023 की बात करें तो इसका आयोजन भारत इंडिया में किया गया है और यहाँ पर केसरिया, सफ़ेद, हरा और नीला रंग को इसके लोगों में प्रदर्शित किया गया है। इसमें जो पंखुड़ियाँ यहाँ पर दी गई हैं ये महाद्वीप को प्रदर्शित करती हैं। 2023 के लिए g20 सम्मेलन की theme one earth one family one future रखी गई है। वसुधैव कुटुंबकम इसकी थीम है। वसुधैव कुटुंबकम को महाउपनिषद से लिया गया है। वसुधैव का अर्थ होता है पृथ्वी, कुटुंबकम का अर्थ है परिवार, मतलब पृथ्वी हमारा परिवार है।
जो समिट इस बार हुई है ये नई दिल्ली समिट 9 से 10 सितंबर के बीच में आयोजित की गई है। यहाँ पर शामिल होने वाले जो राजनेता हैं, हर देश के जो प्रतिनिधि हैं, उनके बारे में एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट अल्बर्टी फर्नांडीज आए थे, ऑस्ट्रेलिया के पीएम एंथनी एल्बनीज हैं, ब्राज़ील के पीएम डूला लूला दी सिल्वा हैं, कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो हैं, चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग हैं, लेकिन ये यहाँ पर शामिल नहीं हुए थे। फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रो हैं, जर्मनी के चांसलर ओलाफ शॉल्स। नेक्स्ट है इंडिया के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विडोडो, इटली के पीएम जॉर्जिया मेलोनी, जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा, मेक्सिको के प्रेसिडेंट एंड्रेस मैनुअल, कोरिया के प्रेसिडेंट शू युक योल, रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन इसमें शामिल नहीं हुए थे। सऊदी अरब के किंग सलमान बिन, साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट सीरियल रामाफोसा, टर्की के प्रेसिडेंट तैयब एर्दोगान, यूके के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक इस सम्मेलन में शामिल हुए थे। यहाँ पर नौ देशों को आमंत्रित किया गया था भारत के द्वारा, जिसमें बांग्लादेश से शेख हसीना आई थी, मिस्र, Mauritius, Netherland, Nigeria, Oman, Singapore, Spain और यूएई, कुल नौ देशों को यहाँ पर आमंत्रित किया गया था। और ये जो सब लोग हैं ये प्रगति मैदान भारत मंडपम में इस सम्मेलन का आयोजन किया गया था। यहाँ पर एक नटराज की मूर्ति को स्थापित किया गया था जो कि 27 फीट ऊंची है और ये विश्व की हाईएस्ट नटराज की मूर्ति है, सबसे बड़ी मूर्ति नटराज की यहाँ पर स्थापित की गई है। और ये भगवान शिव का तांडव रूप है और इसको लास्ट वैक्स मेथड से बनाया गया है। नेक्स्ट है, और ये मूर्ति जो है ये अष्टधातु की बनी है और ये चोल साम्राज्य की मूर्ति इसे बनाई गई है। इसको तमिलनाडु के वास्तुकारों ने बनाया है। यहाँ पर राइट हैंड अभय मुद्रा को प्रदर्शित किया गया है। डमरू सृजन का प्रतीक है, अग्नि विनाश का प्रतीक है, मानव अहंकार को समाप्त करती करती मुद्रा यहाँ पर इसको प्रदर्शित किया गया है। यहाँ पर जब लोगों का वेलकम प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था तो उसके पीछे कोणार्क का पहिया यहाँ पर दिखाया गया था। आपको बता दें कि कोणार्क जो है ये उड़ीसा में स्थित है, सूर्य मंदिर उड़ीसा में स्थित है। इसको गंगवंश के जो राजा थे उन्होंने इसका निर्माण करवाया था और इसको सूर्य मंदिर को ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है। नेक्स्ट है g21. अब जो g20 था अब ये g21 हो गया है क्योंकि इसमें African Union को इस बार इसमें शामिल किया गया। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस संगठन को g20 सम्मेलन 2023 में शामिल किया गया है, तो African Union को इसमें शामिल किया गया है। बात करें African Union की तो इसमें 55 देश शामिल हैं, जिसकी स्थापना उन्नीस में हुई थी।
African Union का मुख्यालय अदिस अबाबा इथोपिया की राजधानी में स्थित है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष अजानी ओस्मानी हैं। अजानी ओस्मानी इसके African Union के अध्यक्ष हैं। यहाँ पर एक इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया है, Global Biofuels Alliance को g20 सम्मेलन 2023 में लॉन्च किया गया है। इसके तहत पेट्रोल में 20% इथेनॉल मिलाया जाएगा, फ्यूल के वैकल्पिक स्रोत इससे तैयार होंगे और जिससे कार्बन उत्सर्जन कम होगा। यहाँ पर दो पॉइंट समझने के हैं। g20 सम्मेलन में g20 का 21वां देश African Union बना है और यहाँ पर Global Biofuels Alliance को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है, नई दिल्ली घोषणा पत्र में 73 मुद्दों पर काम किया गया है और ये ग्लोबल साउथ विकसित देश इसके तहत एक साथ आए हैं और ये अब तक का सबसे अच्छा g20 सम्मेलन हुआ है क्योंकि इसमें 73 मुद्दों पर सहमति बनी है। यहाँ पर India Middle East Europe corridor की घोषणा की गई है, जिसके तहत इंडिया मिडिल ईस्ट यूरोप को आपस में जोड़ा जाएगा। इसमें Bharat, UAE, Saudi Arabia, Jordan, Israel, Greece, Europe होते हुए ऑस्ट्रेलिया को, यूएसए को जोड़ा जाएगा। नेक्स्ट है, चाइना की पहल one belt one road initiative को काउंटर करने के लिए इसको शुरू किया गया है। अब यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बैठकें हुई थीं, उनके बारे में हम देख लेते हैं। पहली शेरपा बैठक, बैठक उदयपुर में आयोजित की गई थी। चौथी शेरपा बैठक नूह हरियाणा में हुई थी। प्रथम विकासशील कार्य समूह की बैठक मुंबई में आयोजित की गई थी। पहली वित्तीय समावेशन की बैठक कोलकाता में हुई थी। पहली इंफ्रास्ट्रक्चर की बैठक पुणे में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट है, पहली एंटी करप्शन की बैठक गुरुग्राम में आयोजित की गई थी। गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। साइंस 20 की पहली बैठक पौंडीचेरी में आयोजित की गई थी और तीसरी भोपाल में आयोजित की गई थी। प्रथम एनवायरनमेंट समिट बेंगलुरु में आयोजित किया गया था। पहला एग्रीकल्चर समिट इंदौर में आयोजित की गई थी। चौथी एग्रीकल्चर समिट वाराणसी में आयोजित की गई है। प्रथम कल्चर बैठक खजुराहो मध्य प्रदेश में आयोजित की गई थी। पहली विदेश मंत्रियों की बैठक दिल्ली में आयोजित की गई। पहली हेल्थ पर बैठक तिरुवनंतपुरम में आयोजित की गई थी। प्रथम एजुकेशन पर बैठक चेन्नई में आयोजित हुई थी। पहली रोजगार की बैठक जोधपुर में आयोजित की गई थी। पहली पर्यटन की बैठक रन ऑफ कच्छ में आयोजित की गई थी। तीसरी पर्यटन की बैठक जम्मू कश्मीर में आयोजित की गई थी, जो कि बहुत चर्चा में रही थी। सिविल 20 की बैठक का आयोजन जयपुर में किया गया था। इसके अध्यक्ष अमृतानंदमयी देवी को बनाया गया था। कला प्रदर्शनी की पहली बैठक पटना बिहार में आयोजित हुई थी, जिसकी थीम टुगेदर वी कैन रखी, टुगेदर वी आर रखी गई थी। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर शेयर करें और इसको लाइक भी करें और चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। तब तक आप लोग पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।